हेलो, नमस्ते दोस्तों, Harsh Priya ki Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं oats और सूजी से बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और एकदम crispy dosa. ये crispy dosa बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक कटोरी oats. उसी कटोरी से हम डालेंगे इसमें एक कटोरी पोहा और पोहा को आप स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही हम डालेंगे एक कटोरी सूजी। सेम कटोरी से हमें तीनों चीज़ें लेनी है और इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। आप देख सकते हैं एकदम बारीकी से ये ग्राइंड हो चुके हैं। अब इस मिक्सचर को हम निकालेंगे एक मिक्सिंग के बाउल में और उसमें डालेंगे एक बड़ा सा आधा नींबू का रस। फिर हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर अभी हम दो कटोरी पानी का इस्तेमाल करेंगे। सेम कटोरी से ही हमें पानी भी डालना है। अब इसका एकदम गाढ़ा सा हम घोल बना लेंगे। अच्छे से इसको मिक्स करना है, इसमें बिल्कुल भी गुठली नहीं रहना चाहिए। अभी देखिए घोल काफ़ी गाढ़ा है तो एक कटोरी पानी और डाल दिया है। फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और अच्छी रेसिपीज़ हम आपको इस चैनल पर हर रोज़ मिलने वाली हैं। तो मैंने बाद में आधा कटोरी पानी और डाला था और इस बैटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें बिल्कुल भी गुठली या गांठें नहीं है। दोस्तों, अब हम इस बैटर को रेस्ट पर रखेंगे पूरे दस मिनट के लिए। तब तक हम dosa बनाने के लिए एक स्टफिंग बना लेंगे। तो उसके लिए हमें लेना है सौ ग्राम paneer, जिसे ग्रेट कर लिया है। इसे आप हाथ से क्रम्बल भी कर सकते हैं और घर के paneer का ही इस्तेमाल कीजिएगा। एक बारीक कटी हुई प्याज, दो हरी मिर्ची और फ्रिज में कोने में पड़ा हुआ था थोड़ा सा धनिया, तो वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप थोड़ा ज़्यादा सा ही ऐड कीजिएगा। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करना है हमें, तो उससे पहले हम इसमें थोड़ी सी चीज़ें और डालेंगे, जैसे कि चिली फ्लेक्स डालेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, सिर्फ टेस्ट के लिए डालना है। थोड़ा सा डालना है गरम मसाला, जैसे सब्जी में डालते हैं, ज़्यादा वैसा नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा। चाट मसाला डाल देंगे और अभी हम इसमें नमक ऐड नहीं करेंगे दोस्तों। तो अभी इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और dosa के लिए हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। दस मिनट पूरे हो चुके हैं, बैटर ने अच्छे से रेस्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि पोहा सूजी अच्छे से फूल चुके हैं। तो बैटर पहले से भी गाढ़ा हो गया है। तो अब क्या करना है, इस बैटर को हमें पाँच मिनट के लिए अच्छे से एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। उससे क्या होगा कि बैटर हल्का हो जाएगा और हमारे जो dosa है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। जो भी डाइट पर है आपके घर में, आप उनके लिए dosa बना सकते हैं। आप रेसिपी देख भी रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा इजी भी है और बहुत जल्दी भी बन जाता है। मतलब जब भी कोई आपसे dosa बनाने बोले तो आप तुरंत ये वाले dosa बना सकते हैं। तो बैटर को मैंने अच्छे से पाँच मिनट के लिए फेंट लिया है और थोड़ा सा इसमें पानी और डाला है। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए बैटर की, बहुत ही बढ़िया गाढ़ी कंसिस्टेंसी है। जैसा हम dosa बैटर बनाते हैं उड़द की दाल का, बिल्कुल वैसा ही कंसिस्टेंसी में हमने ये वाला बैटर बनाकर तैयार किया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हल्दी। हल्दी किस लिए डाल रहे हैं? ताकि इसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं डालनी है और हल्दी को भी अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देंगे।
अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। और उसके साथ में ही डाल देते हैं हम इनो फ्रूट सॉल्ट या फिर आप खाने वाला सोडा भी डाल सकते हैं। तो एक टीस्पून इनो फ्रूट सॉल्ट का हमें इस्तेमाल करना है। एक शैशे में एक टीस्पून ही आता है। और फिर डाल देंगे उसी चम्मच से दो छोटे चम्मच पानी, यानी दो टीस्पून पानी। तो देखिए नमक और इनो फ्रूट सॉल्ट को हमें अच्छे से इसमें मिक्स करना है। तो एक ही डायरेक्शन में आप इसे अच्छे से मिक्स कीजिएगा और बहुत ही हल्के हाथ से मिक्स कीजिएगा। तो बहुत ही अच्छा फ्लफ़ी हमारा ये डोसा बैटर बनकर तैयार हो गया है और इससे जो डोसा हम बनाएँगे वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होंगे और बहुत ज़्यादा खाने में मज़ेदार लगेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इनको मिक्स कर लिया है और परफेक्ट डोसा बैटर हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो अब क्या हमारा स्टफिंग भी रेडी है और साथ ही बैटर भी रेडी है। तो चलिए जल्दी से अब डोसा बनाते हैं। इसके लिए मैंने डोसा तवा ले लिया है और उसको ऑयल से पहले अच्छे से ग्रीस कर लिया है। जब डोसा तवा अच्छे से गर्म हो जाए तभी इस पर आपको ऑयल लगाना है और फिर इस तरह से थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करना है। इससे क्या होगा कि तवा हल्का सा ठंडा हो जाएगा और डोसा जब हम बनाएँगे तो वो बहुत ज़्यादा अच्छे बनेंगे। तो अब दो बड़ी चम्मच बैटर डालिए तवे के ऊपर और अच्छे से इसको गोल गोल घुमाते हुए फैला दीजिए। ये डोसा बहुत ज़्यादा पतले नहीं बनते हैं, हल्का सा मोटा ही रहता है, लेकिन जब ये सिक जाता है तो पतला हो जाता है। तो देखिए मैंने अच्छे से इसको फैला दिया है, आप जितने बड़े या छोटे बनाना चाहें बना सकते हैं। तो इस तरह से आपको डोसा फैला देना है। जब डोसा हल्का सा सिक जाए तब आप इस पर हल्का सा ऑयल लगाइए, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लगाएँगे। चारों तरफ ऑयल ज़रूर से लगाना है ताकि डोसा आराम से सेके और अच्छे से ही निकल भी जाए। इसे आप चारों तरफ तवे को घुमाते हुए अच्छे से सेक लीजिए और जब इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने लगे ना इस तरह से, तब आप इसे उठाइए और पलट दीजिए। तो दूसरी तरफ हम इसे कुछ ही सेकंड के लिए सेकेंगे, बहुत ज़्यादा देर के लिए नहीं सेकना है। कुछ ही सेकंड अच्छे से सेक कर इसको वापस से पलट दीजिए। आप देख सकते हैं कि डोसा का कलर कितना ज़्यादा बढ़िया आया है। हल्का सा चुटकी भर हमने इसमें हल्दी पाउडर डाला था, ये उसी का कमाल है। तो देखिए जो डोसा को दूसरी साइड से भी मैंने सेक लिया है और अब जो हमने paneer की स्टफिंग बनाई थी वो स्टफिंग हम इस पर डाल देंगे। आपको जो भी स्टफिंग पसंद हो आप इस डोसा के लिए ले सकते हैं, आलू की भी ले सकते हैं या फिर दूसरी सब्जियों की भी बना सकते हैं। हमने स्टफिंग में नमक नहीं डाला था तो थोड़ा सा नमक भी मैंने paneer के ऊपर स्प्रिंकल कर दिया है और बस अब हम डोसा को फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने से ही आपको पता चल रहा होगा कि डोसा कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। ये सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए बड़ी ही आसानी से हमने एक डोसा बनाकर तैयार कर लिया है। बैटर बनाना भी आसान है, स्टफिंग भी आसान है और इतनी ज़्यादा आसान रेसिपी से हम एकदम रेस्टोरेंट जैसे crispy dosa बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आया है और क्रिस्पी भी बना है। है ना बहुत आसान बनाना। तो चलिए दूसरा डोसा भी बनाते हैं। तो सबसे पहले तवा को थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए फिर इस पर आप dosa बैटर अच्छे से फैला दीजिए, जितना बड़ा भी आपको फैलाना हो। फिर जब ये हल्का सा सिक जाए तो इस तरह से चारों तरफ ऑयल लगा दीजिए। गोल्डन कलर आ जाए तो इसे अच्छे से आप पलट दीजिए। दूसरी साइड से भी इसको कुछ सेकंड के लिए अच्छे से हम सेक लेंगे, फिर वापस से dosa को पलट देंगे। और अब हम क्या करेंगे, जो हमने स्टफिंग बनाई है वो फैला देंगे, हल्का सा नमक भी डालना है और बस इसे हम फोल्ड कर देंगे। तो ये हमारा दूसरा dosa भी बनकर तैयार हो चुका है। इस dosa को भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से आपको सारे dosa बनाकर तैयार करने हैं। जब भी किसी को खाना हो तो बस गर्मा गर्म बनाइए और सर्व कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ इसमें बबल्स कितने बढ़िया आए हैं। इसी तरह के हमारे ये dosa बनकर बहुत ही बढ़िया तैयार होते हैं। स्टफिंग भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, ये तो आपने देख ही लिया है। आप इन्हें हरी चटनी, नारियल चटनी, टमाटो केचप किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आ, मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ऐसी ही और भी हेल्दी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.